Hello everyone, my name is Tirvesh and you are watching my youtube channel Future indefinite sentence के बारे में बताया है मैंने बहुत ही simple सी चीज है लेकिन, लेकिन यहाँ पर मैंने एक छोटा सा catch भी है छोडी सी चीज है जो confuse करती है दो छोडी सी छोडी सी चीजे हैं जो मैंने इस वीडियो में clear की हुई है और वो दो confusion मैं बिल्कुल चाहूंगो आपको पता चले वीडियो मैंने छोटी ही रखिया जादा वीडियो लंबी नहीं है एक ही example की help से उस पर जादा समझाया है मैंने तो आप बिल्कुल उस वीडियो को देखिये और उस वहाँ से sentences बनाईए comment box में लिखिये और उस चैनल को अगर आपने subscribe नहीं किया है तो वह चैनल भी subscribe कीजिए अभी मेरे active sentences चल रहे है future के खतम होने वाले है passive voices आएंगी उसके बाद narration आएंगी, story telling आएंगी conductors बहुत सारी चीज़े आएंगी चीक है तो वहाँ पे मेरा main plan है कि मैं वहाँ पे आपको grammatical जो knowledge है basic वो देता रहूँ यहाँ पे मैं आपकी practice भी करवाता रहूँगा sentence की knowledge भी देता रहूँगा ताकि आप दोनों को relate कर पाओ आपकी practice हो पाए तब आप यह समझ पाओगे कि अच्छा वहाँ पे इनोंने यह बताया था रहत वाए बोलेंगे तो तब तो पहले एक बार मेरा पूरा समझाने का काम हो जाए साथ ही साथ मैं बोलने के उपर भी चीज़े लाता रहूँगा वो सब कुछ होगा लेकिन दीरे दीरे होगा फिलहाल के लिए आप उस वीडियो पे चाहिए उस वीडियो कर आप देखिए सेंटेंस बनाईए कॉमेंट बॉक्स में सेंटेंस लिखिए और कोई परेशान ही आती है आप महाँ पर सवाल भी पूच सकते हैं सब्सक्राइब नहीं किया है अगर उस चैनल को आपने सो प्लीज आप उसको भी सब्सक्राइब कीजिए थांक यू